अस्सलाम वालेकुम, welcome to Ameer Tech. जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं आपको yango और inDrive की अर्निंग के ऊपर एक कंप्लीट कंपैरिजन देने वाला हूं और एक ग्राफ की सूरत में आपको सारी डिटेल के अंदर चीज़ें समझाने वाला हूं। तो वो वीडियो आज की वीडियो है और आज मैं आपको ऐसी डिटेल देने वाला हूं जो कि आज से पहले आपको किसी ने नहीं दी और आपके माइंड को ऐसे क्लियर करूंगा कि कोई भी आपकी ब्रेन वॉशिंग नहीं कर सकेगा, किसी की बातों में आप नहीं आएंगे, किसी के झांसे में नहीं आएंगे। आपके सामने एक कंप्लीट डिटेल होगी कि ये देखें भाई, ये है inDrive की अर्निंग, ये है yango की अर्निंग, इस तरह करेंगे तो ऐसे होता है, इस तरह करेंगे तो ऐसे होता है, और सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। ए टू जेड आपकी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। ना मैं yango की साइड हूँ, ना मैं inDrive की साइड हूँ, मैं सिर्फ आपको सच बताऊंगा और आपको सारी चीजें मैं डिटेल के साथ बताऊंगा, सारा ग्राफ बना के दिखाऊंगा, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी और कोई डाउट भी आपका नहीं बचने वाला। और एंड में फिर आप लोगों के सामने एक रिजल्ट निकल के आने वाला है कि yango की अर्निंग बेस्ट है, उसके सारे बोनस और सारी चीजें कुछ सब कुछ मिला के, या फिर inDrive की अर्निंग बेस्ट है जहां पे ना कोई बोनस है, कुछ भी नहीं है। लेकिन अभी हम लोग इस चीज को डिसाइड नहीं कर सकते कि yango बेस्ट है या inDrive बेस्ट है, क्योंकि ये डिटेल आपको हम लोग ग्राफ पे चल के बताएंगे और वहां पे आपको सही तरीके से एक एक चीज समझ में आएगी। क्योंकि मैं ऐसे बोल दूं ये बेस्ट है ये बेस्ट है तो फिर भी आपको कोई चीज समझ में नहीं आने वाली। जब तक आपको मैं डिटेल और प्रूफ के साथ सब कुछ नहीं दिखा दूंगा आपकी चीजें क्लियर नहीं होने वाली। तो अब चलते हैं और आपको सारी डिटेल वहां पे देते हैं, लेकिन उससे पहले जल्दी से मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल का आइकन दबाएं और इस वीडियो को भी लाइक कर दें। तो भाई पहले हम बात करने वाले हैं inDrive की। अगर यहाँ पे हम लोग ये inDrive लिखें, ये हमारे inDrive आ गई, ठीक है। inDrive के अंदर हम लोग सबसे पहले जो काम करने वाले हैं वो है हमारा कितने किलोमीटर की गाड़ी चलेगी, डेढ़ सौ किलोमीटर फॉर एग्जाम्पल हमारी गाड़ी चली है। और ये हम yango के साथ भी यही करेंगे क्योंकि हमने कंपैरिजन करना है। तो yango के पे भी हमारी जो गाड़ी चली है वो चली है डेढ़ सौ किलोमीटर yango पे भी चली है। अब जो inDrive का फेयर होता है ना, वो कम से कम जो है वो होता है ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव रुपीज़ और थर्टी रुपीज़ तक। अगर हम एवरेज लगाएं तो बीस रुपये पर किलोमीटर हम लोग इसका लगा सकते हैं inDrive का। और ये मैं बात कर रहा हूँ पिकअप हटा के। मिसाल के तौर पे इस डेढ़ सौ किलोमीटर के अंदर हमने राइडें लगाई हैं चौदह, ठीक है, चौदह राइडें लगाई हैं। inDrive का पिकअप जो होता है वो मैक्सिमम एक किलोमीटर का होता है। हम लोग डेढ़ किलोमीटर के अंदर अंदर पिकअप उठाते हैं inDrive पे, लेकिन हम यहाँ पे मैक्सिमम पिकअप लगा रहे हैं कि दो किलोमीटर का हमारा जो है वो पिकअप है, पर राइड पे दो किलोमीटर का हमारा पिकअप है। तो हमारे कितने किलोमीटर फालतू गए इस डेढ़ सौ किलोमीटर के अंदर से, चौदह राइडों पे हमारे अट्ठाईस किलोमीटर ऐसे गए जिस पे हमें ज़ीरो रुपये मिला है, कोई पैसा नहीं मिला।
ठीक है, बाकी कितने बच गए इसके अंदर से 28 गए तो 122 किलोमीटर हमारे बच गए। अब हमने इस 122 किलोमीटर का फेयर लगाना है, तो हमने फेयर की एवरेज लगा ली। 122 किलोमीटर जो हम राइड को लेके गए हैं उसका फेयर हमें 20 रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से मिला है। तो हमारा जो है 150 में से 28 किलोमीटर ज़ाया हो गया जो हमने पिकअप पे लगाया, इस पे हमें कोई पैसा नहीं मिला। 122 किलोमीटर पे हमें पर किलोमीटर बीस, बीस रुपये के हिसाब से पैसे मिले हैं। तो ये बनते हैं भाईजान 20 रुपये के हिसाब से अगर हम लगाएं 122 को, तो हमारा जो अमाउंट निकल रही है हमारी वो निकल रही है 2440 रुपये। अब inDrive पे 150 किलोमीटर बाइक चला के हमारे को जो मिला है वो मिला है 2440 रुपये। इसके अंदर से अगर हम इनका कमीशन माइनस करें तो वो बनता है 244 रुपये। तो हमारे पास जो बचत निकलेगी इसके अंदर से वो निकल गई इक्कीस सौ छियानवे रुपये। ठीक है, इक्कीस सौ छियानवे रुपये हमने inDrive पे 150 किलोमीटर बाइक चला के कमाए, कम से कम फेयर मैंने अभी लगा के आपको बताया। अब आते हैं yango के ऊपर। Yango पे जो फेयर होता है ना, वो मैंने इनकी मैनेजमेंट से भी बात की थी। इनका जो नॉर्मल फेयर है ना वो 12 से 13 रुपए के दरमियान पड़ता है नॉर्मल फेयर, और ये किलो, अ, पिकअप को हटा के मैं बात कर रहा हूँ। अब 14 राइडें थी हमारी, इसके अंदर भी 14 राइडें ही हम लगाएंगे। और इनका पिकअप जो होता है वो तो आपको पता है 3 किलोमीटर, 4 किलोमीटर, 4.5 किलोमीटर, और 4 किलोमीटर का पेड पिकअप जो है उसके ऊपर सिर्फ 4 रुपये मिलते हैं। तो भाई लानत है ऐसे पेड पिकअप के ऊपर। तो खैर हम इनका जो पिकअप लगा रहे हैं वो नॉर्मल लगा लें, 3 किलोमीटर का हम पिकअप yango पे लगा रहे हैं, 3 किलोमीटर से ऊपर ही होता है वैसे। अब 3 किलोमीटर के 14 पिकअप हमने लगाने हैं, तो इसमें 42 किलोमीटर हमारे निकल गए पिकअप के अंदर। 42 किलोमीटर पे हमें कुछ भी नहीं मिला, 0 रुपये, कोई अमाउंट नहीं। ये yango का पिकअप हो गया, 14 राइड होगा, इस पे हमें कोई पैसा नहीं मिला। बाकी हमारे पास कितने बच गए, 108 किलोमीटर बच गए। अब इस 108 किलोमीटर पे yango का फेयर हमारा क्या बना, बारह रुपये तेरह रुपये तो इनका नॉर्मल राइड का होता है। बहुत से लोग बोलेंगे भाई ये पर राइड के ऊपर किसी किसी राइड के ऊपर जो है बोनस भी दे देते हैं, किसी राइड के ऊपर पीक भी लगा होता है, तो लगा लेते हैं भाई, पीक भी लगा लो, बोनस भी लगा लो, एवरेज लगा लो टोटल राइडों की 15 रुपये पड़ेगा। 15 रुपये के हिसाब से आप लगाओ, 15 मल्टीप्लाई बाय 108, तो ये टोटल अमाउंट कितनी बन रही है, 1620 रुपये। अब बोलेंगे लोग भाई ये बोनस भी तो देते हैं, तो बोनस भी लगा लेते हैं। Yango दे रहा है 1600 की अर्निंग के ऊपर 510 रुपये का बोनस।
पाँच सौ दस रुपये का बोनस मिल गया भाई आपको सोलह सौ बीस रुपये की अर्निंग के ऊपर। ये टोटल अमाउंट बन गई सोलह सौ बीस और पाँच सौ दस, इक्कीस सौ तीस रुपये। अब आप बोलोगे अरे ये तो भाई inDrive के बराबर हो गया, आप तो फिर इसके अंदर क्या कंपैरिजन कर रहे हो, ये तो दोनों बराबर हैं, कौन बेस्ट है? नहीं भाई, यहाँ पे ये जो आपने इनका कमीशन लगाया था, ये कमीशन भूल गए। inDrive का कमीशन है दस परसेंट, यहाँ पे तेरह परसेंट कमीशन कौन लगाएगा yango का? yango का कमीशन लगाते हैं अब तेरह परसेंट। दो सौ छिहत्तर रुपये यहाँ से आप माइनस करें, दो सौ छिहत्तर रुपये माइनस हुए, पीछे क्या बचा? अट्ठारह सौ चौवन रुपये। अट्ठारह सौ चौवन yango की डेढ़ सौ किलोमीटर की अर्निंग के ऊपर डेढ़ सौ किलोमीटर गाड़ी चला के आपने अठारह सौ चौवन रुपये बचाए। inDrive पे डेढ़ सौ किलोमीटर गाड़ी चला के आपने इक्कीस सौ छियानवे रुपये बनाए। आपको अर्निंग का फ़र्क तो नज़र आ रहा है, फ़र्क यह है inDrive पे आपने अपनी मर्ज़ी से गाड़ी चलाई, अपनी मर्ज़ी के पिकअप उठाए, अपनी मर्ज़ी का ड्रॉप ऑफ उठाया, अपनी मर्ज़ी से पैसेंजर लेकर गए, अपनी मर्ज़ी की सारी चीज़ें की। और यहाँ पे क्या है yango में आपकी मर्ज़ी का कुछ भी नहीं है। कंपनी ने जो पिकअप आपको दिया आपको उठाना पड़ा, जहाँ कंपनी ने भेजा आप लेकर गए, जैसा एरिया था लेकर गए, आपने वहाँ नहीं जाना था फिर भी चले गए, वहाँ पे रश था वहाँ पे आपको फंसना पड़ गया। सारा कुछ जो है आपका yango के ऊपर ख़राब है, क्योंकि भाई आपकी मर्जी नहीं है इसके ऊपर, कंपनी का कंट्रोल है आपके ऊपर। और सबसे बड़ी बात ये जो है ना yango, ये बकवास कंपनी yango जो आप देख रहे हैं, ये है सर का दर्द। ये क्या है? सर का दर्द है। आपको सुकून नहीं मिलेगा जब आप yango पर काम करेंगे, आपको टेंशन ही रहेगी, आपका दिमाग जो है ना रिलैक्स ही नहीं होगा। जबकि inDrive में आप अपनी मर्जी से काम करेंगे, रिलैक्स होके काम करेंगे और सुकून से काम करेंगे। तो भाई अर्निंग भी ज़्यादा inDrive के ऊपर है, बचत भी ज़्यादा inDrive के ऊपर है, और इसके साथ साथ सुकून भी आपको inDrive पे मिलने वाला है। yango inDrive के सामने फेल है, ये आपको यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ, ये है फेल है भाई yango inDrive के सामने। तो inDrive अर्निंग और बचत के लिहाज से बेस्ट है। तो पहुंच गए यहाँ तक। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और साथ में इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि दूसरे लोगों का भी फायदा हो और वो भी इस सारे प्रोसीजर को समझ सकें। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।